Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट अपडेट है एनटीपीसी की तरफ से और बहुत बड़ी खबर है। National thermal power corporation limited, Bharat की सबसे बड़ी महारत्ना कंपनी गाइस एनटीपीसी है। हर एक स्टूडेंट का ड्रीम होता है कि इस कंपनी में काश कोई जॉब मिल जाए, कोई क्या यानी सरकारी परमानेंट नौकरी मिल जाए तो रॉयल लाइफ यहाँ पर जी सकते हैं गाइस इसमें नौकरी करके। जी हाँ, हो भी क्यों ना, क्योंकि एनटीपीसी इंडिया की सबसे बड़ी और सबसे मोस्ट रिन्यूएबल कंपनी है। ये टोटली बिजली निर्माण करती है कोयले से। आजकल सोलर प्लांट में भी ये एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, बट कोयले से बिजली निर्माण करती है वो है आपका एनटीपीसी, इसीलिए बोलते हैं इसे national thermal power corporation limited. यहाँ पर माइनिंग की रिक्रूटमेंट आई थी गई, इस माइनिंग के लिए अलग अलग तरह तरह की पोस्टें रिलीज़ की गई थी। उस वैकेंसीज को लेकर बहुत बड़ी खबर गाइज निकल के आ रही है जो हर एक स्टूडेंट को बड़ा झटका दे सकती है। तो चलिए चलते हैं वापस नोटिफिकेशंस की ओर, पहले की रिक्रूटमेंट में, फिर हम बात करेंगे एक्चुअली में क्या नोटिफिकेशन रिलीज़ की गई है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दें और इसी तरह बेहतरीन जॉब्स अपडेट पाने के लिए टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़े रहें। जितने भी आईटीआई स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा स्टूडेंट, वीडियोस में बने रहिएगा। एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी स्टूडेंट के लिए। इसमें पहले भैया नोटिफिकेशन देख लो, ये है एनटीपीसी माइनिंग लिमिटेड। ये वैकेंसी रिलीज़ की गई थी करीब करीब आ, लास्ट में वैकेंसीज निकाली गई थी, यानी कि ईयर के लास्ट में 2023 में, जिसकी लास्ट डेट थी फॉर्म अप्लाई करने की, आप देख सकते हैं 31 दिसंबर 2023। अलग अलग वेरियस पोस्ट पर वैकेंसी थी माइनिंग की, जैसे देख सकते हैं माइनिंग फॉरमैन की रिक्रूटमेंट थी ये अलग अलग प्लांट में। फिर यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई थी इंचार्ज की, मैकेनिकल सुपरवाइज़र की, इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर्स की, vocational training instructor, junior mine surveyor, mining Sirdar की, जो कि एक बेहतरीन वैकेंसी मानी जाती है। ये माइनिंग सिरदार की यहाँ पर वैकेंसीज रिलीज़ की गई थी गाइस। याद आया ना? हो सके आप सभी कैंडिडेट ने, बहुत सारे कैंडिडेट ने ये फॉर्म फिल किया हो जिसका रिटन एग्जाम्स भी हो चुका था। गाइस इसकी बड़ी खबर ये है कि ये वैकेंसीज को एनटीपीसी के द्वारा कैंसिल कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, एक बहुत बड़ा झटका है। बहुत सारे कैंडिडेट ने एक अच्छी सी तैयारी करके एग्जाम्स दिया था, उन सारे स्टूडेंट के लिए बैड न्यूज़ है, सैड न्यूज़ है। पता नहीं डिपार्टमेंट ऐसा क्यों करती है। अगर करना हो तो जब वैकेंसीज निकलती है, अगर आपको इसी टाइम करनी चाहिए कि जब वैकेंसी निकली है तो वैकेंसीज को कैंसिल कर दिया जाए। वैकेंसी निकलती है, लोग महीनों वेट करते हैं, फिर उसका एग्ज़ाम्स होता है, एग्ज़ाम्स अच्छे तैयारी करके लोग एग्ज़ाम देते हैं, अच्छे मार्क्स का इंतज़ार करते हैं रिजल्ट का। फाइनली एग्ज़ाम्स के बाद एग्ज़ाम ये वैकेंसीज को ही कैंसिल कर दिया जाता है, रद्द कर दी जाती है। तो एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल होता है आजकल की डेट में, ये प्रचलन हो चुका है। अगर मैं बात करूं तो वैकेंसीज निकलने के बाद, एग्ज़ाम्स के बाद कैंसिल होना इस प्रकार स्टूडेंट को डीमोरलाइज करती है और स्टूडेंट के फ्यूचर के साथ खिलवाड़ करती है गवर्नमेंट। अब चलिए चलते हैं, थोड़ा सा नोटिफिकेशन में बता देता हूँ। रिक्रूटमेंट एडवर्टाइजमेंट नंबर देख लो, ये आपका N M L zero one two thousand twenty three की रिक्रूटमेंट है।
और 31 दिसंबर 2023 तक इसकी लास्ट डेट थी अप्लाई करने के लिए। तो भैया ये एनटीपीसी की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट नोटिस है, नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। मैं आपको ऑफिशियल भी नोटिफिकेशन दिखा दूंगा। सबसे पहले ये देख लो कि कहाँ पे नोटिफिकेशन आई है। Notice for cancellation of recruitment, advertisement मैंने बताई थी N M L zero one two thousand twenty three, वही recruitment guys NTPC mining limited had invited application for mining overman और मैगजीन इंचार्ज के लिए था, mechanical supervisor, electrical supervisor, vocational training instructor, junior mine surveyor and mine sirdar. Totalling एक सौ चौदह, बेहतरीन पोस्ट थी यार एक सौ चौदह पोस्ट के लिए। फ्रॉम एलिजिबल कैंडिडेट एडवर्टाइजमेंट जो भी कैंडिडेट अप्लाई किए थे, जो रिलीज की गई थी आठ दिसंबर दो हज़ार तेईस तक। The entire recruitment exercise for the above mentioned position vide advertisement zero one two thousand twenty three including the written examination held on इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस स्टैंड कैंसल। यानी कि वैकेंसीज को पूरी तरीके से रिक्रूटमेंट को ही रद्द कर दिया गया है, इंक्लूडिंग एग्जाम्स। जो आपने एग्जाम्स दिए, एग्जाम्स भी आपका ख़त्म हो चुका है और जो एक इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को एग्जाम्स ली गई थी, इसकी फाइनली गाइस इस वैकेंसी को ही रद्द कर दी गई है। फॉर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ डिटेल्स आपको सोलह बाईस बारह तेईस में आपको ये डिटेल्स दी गई थी। ये ऑफिशियल करियर पोर्टल है एनटीपीसी का। तो गाइस यही Official Notification है एनटीपीसी की, जो स्पेशल रिक्रूटमेंट निकलती है यहीं पर आपको मिल जाएगी। देख सकते हैं NTPC mining limited, NTPC for cancellation of recruitment, advertisement वही था सेम, और इसी नोटिफिकेशन को हम लाइवली यहाँ पर डाउनलोड करते हैं तो यही नोटिफिकेशन निकल के आती है। सो फाइनली गाइस बहुत बड़ी सैड न्यूज़ है यार, पता नहीं डिपार्टमेंट इस तरह क्यों करती है, हर बार जो एग्जाम्स लेने के बाद वैकेंसीज को रद्द कर दिया जाता है। खैर ये तो एक बहुत बड़ा झटका है, एग्जाम्स के बाद कैंसिल हुआ है, जो आपका रिटन एग्जाम्स के बाद वैकेंसी कैंसिल हुई है। लेकिन आप सभी स्टूडेंट जो भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं, या जो माइनिंग से वैकेंसी जिसका जो फॉर्म भरे थे, उन सब के लिए एक गुड न्यूज़ अवश्य है कि आपकी वैकेंसी रिटर्न फिर से एक न्यू वैकेंसीज आएगी एनएमएल की तरफ से और बहुत बड़ी संख्या में वैकेंसीज निकलेगी। बहुत रिस्ट्रिक्शंस हो गया था एनएमएल में माइनिंग से रिलेटेड, इसी को एनएमएल से, हालांकि एनटीपीसी का ही पार्ट है, बट कुछ ना कुछ इसमें कंट्रोवर्सी हुई थी रिक्रूटमेंट को लेकर, दोबारा कैंसिल की गई। अब ये फिर से एक नई अवतार में वैकेंसीज निकल के आएगी और एक बड़ी संख्या में आएगी, जहां पर आईटीआई के कैंडिडेट भी अप्लाई करेंगे, डिप्लोमा और बी बीटेक के कैंडिडेट भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो इस प्रकार की रिक्रूटमेंट जो है एनटीपीसी निकालने वाली है। तो आपको वेट करना है कब तक ये वैकेंसीज रिटर्न देखने को मिली थी, क्योंकि तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी देके स्टूडेंट सभी सारे स्टूडेंट ने फॉर्म फिल किया था। ओके, तो वेट कीजिए वैकेंसीज का। हालांकि ये सैड न्यूज़ ज़रूर है आप सभी स्टूडेंट के लिए, वैकेंसी कैंसिल हुई है यार, और वैकेंसी कहीं निकालनी थी तो इसका मतलब ये नहीं कि वैकेंसी को कैंसिल कर दिया जाए।
लेकिन इसका प्रूफ जो है एग्जैक्ट जो इसका डेटा क्या होगा, क्यों कैंसिल किया गया, ना ही हमारे पास है, ना और एनटीपीसी इस तरह से कोई डेटा रिलीज़ की गई है। हाँ, लेकिन सुनने में ज़रूर आया है सूत्रों से कि ये जो वैकेंसीज है दोबारा वैकेंसीज आने वाली है यहाँ से, ओके, और एक बड़ी संख्या में रिलीज़ होगी, तो यही कारण होगी ऑलमोस्ट। फिलहाल देखते हैं, आरटीआई लगाना चाहते हैं तो आप लोग लगा सकते हैं, कुछ डाउट होगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और ये डिपार्टमेंट की बहुत ख़राब नियम है, इस तरह से किसी को भी नहीं करनी चाहिए, स्टूडेंट के साथ खिलवाड़ नहीं करनी चाहिए। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा, यूजफुल लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।